नमस्कार, आज हम बात करेंगे सबसे ज़्यादा दर्द देने वाले पाइल्स के बारे में। जी हाँ, पाइल्स जिसे कि अर्श, मस्सा ऐसे भी अलग अलग शब्द बोलते हैं। तो आज का टॉपिक है सबसे ज़्यादा दर्द देने वाला पाइल्स। ऐसा पाइल्स कि जिसे होता है उसको पूरा नरक तक याद आ जाता है। आज हम बात कर रहे हैं वातज अर्श के बारे में, मतलब वात के कारण जो जिन लोगों को पाइल्स होता है वो पाइल्स क्यों होता है, क्या-क्या गलतियां लोग करते हैं जिसके कारण वो पाइल्स हो जाता है और उसमें क्या डाइट या क्या मेडिसिन लेनी चाहिए, पूरी जानकारी इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का Mishraveda में और आज का टॉपिक है वातज अर्श या फिर सबसे ज़्यादा दर्द देने वाला पाइल्स। अब पाइल्स हम सभी जानते हैं कि जो आपका गुदा मार्ग होता है, जो एनल रीजन होता है या जहाँ से आपको पेट साफ होता है, उस जगह पे जब आपको छोटे-छोटे अंकुर होने लग जाएंगे या वहाँ पे एक्स्ट्रा ग्रोथ होने लग जाएगी तो उसे पाइल्स बोला जाता है। आयुर्वेद में पाइल्स के बहुत अलग-अलग टाइप्स बोले हैं, जैसे वात के कारण होने वाला पाइल्स, पित्त के कारण होने वाला, कफ के कारण होने वाला और त्रिदोषज, मतलब वात पित्त कफ तीनों खराब हो जाएंगे तब आपको किस टाइप का पाइल्स होगा, ये भी आयुर्वेद में बोला है। चलिए तो बात करते हैं वातज पाइल्स जो होगा, मतलब वात बढ़ने के कारण अगर आपको पाइल्स होगा तो उसमें क्या-क्या आपको लक्षण देखने मिलेंगे। सबसे पहला, इस तरह का जब आपको पाइल्स होगा वात के कारण, अब पाइल्स वाले लोगों के साथ क्या प्रॉब्लम है, ना तो वो उसे बता सकते हैं ना छुपा सकते हैं, ठीक। उनको क्या लगता है कि अगर किसी को बताया कि मुझे थोड़ा पाइल्स की तकलीफ वकलीफ हो रही तो लोग हंसेंगे कि हैं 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 उसको पाइल्स हो गया, और बताते नहीं, छुपा के रखते हैं, इसलिए लंबे समय तक रखने के कारण उसमें पेन होना सबसे मेन कंसर्न होगा। तो वातज जो पाइल्स है या वायु के कारण आपको जब भी, भी वायु बिगड़ के, व्यान वायु आपकी बिगड़ जाएगी, वो कफ को बिगाड़ देगी और उसके कारण आपको पाइल्स होगा, ठीक है। वातज जो अर्श है उसमें सबसे ज़्यादा पहला सिम्टम्स आपको मिलेगा पेन। पेन मतलब इतना ज़्यादा आपको दर्द होगा, इतना ज़्यादा तकलीफ होगी कि जब भी आप लैट्रिन करने बैठेंगे या कुछ भी मतलब मोशन के लिए जाएंगे, कई बार तो गैसेस निकलते समय भी वहाँ पे आपको एकदम खतरनाक पेन होगा, सुई चुभने जैसा जो पेन बोलते हैं, इस तरह का दर्द होगा और दर्द आपको बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होगा। ये सबसे मेन लक्षण होगा वातज अर्श का। फिर ये जो दर्द है वो केवल पाइल्स वाले एरिया पे ही नहीं रहेगा, वात के कारण आपको पाइल्स हो गया है बट ये पेन आपको बॉडी में बहुत जगह देखने मिलेगा। जैसे कि जब जब आपको वायु के कारण पाइल्स हुआ रहेगा आपको सिर दर्द बहुत होगा। कई लोग बोलेंगे कि अचानक से ना मेरा सिर दर्द होना चालू हो जाता है, पता भी नहीं चलता। तो अगर आपको पाइल्स है और सिर दर्द की तकलीफ है तो आपको सबसे पहले पाइल्स को ठीक करने की ज़रूरत है, या पाइल्स को हम आयुर्वेद में अर्श बोलते हैं, तो उस अर्श रोग को ठीक करने की ज़रूरत है। कुछ लोगों को इसी पाइल्स के कारण, क्योंकि वो वायु शरीर में जहाँ जहाँ घूमेगी दर्द पैदा करेगी, तो ये फ्लैंक्स मतलब उसको पार्श्वशूल बोलते हैं, ये जो साइड का एरिया है वहाँ पे कई लोगों को दर्द होगा। कई लोग को जो स्कैपुला का रीजन होता है, मतलब जो पीठ का ये एरिया है अब इस साइड में, वहाँ पे उनको दर्द होने मिलेगा। कुछ लोगों को कमर दर्द की तकलीफ होगी। तो ऐसे शरीर में आपको बहुत सारे दर्द होने लगेंगे अगर आपको वात के कारण पाइल्स हो जाएगा तो।
और भी कुछ जगह ये पेन आपको ज़्यादा देखने मिलेगा, जैसे मेल है तो मेल को उनको जो टेस्टिकुलर एरिया होता है, मतलब जो वृषण होती है, जो आपका टेस्टिस का जो एरिया है, उस जगह पे पेन होगा। और कई लोगों को जांघों में पेन होगा। कई बार कैसे होता है कि लोग बोलते हैं कि ठीक है मेरी ना जांघें या मेरे कमर के नीचे का हिस्सा बहुत दर्द करता है, और वो फॉलिक एसिड, बी ट्वेल्व ऐसे बहुत सारी चीज़ें खाते रहते हैं, पर कोई शर्म के कारण, कोई डर के कारण वो डॉक्टर को बताते नहीं कि उनको पाइल्स हुआ है, और उस पाइल्स को वो बताते नहीं और बाकी सप्लीमेंट ये सब खाते रहते हैं। पर अगर आपको वात के कारण पाइल्स हुआ है तो उन सारे एरियाज में आपको पेन होगा। बेटर कि आप पहले उस पाइल्स की तकलीफ को ठीक करें। दो तीन सिम्टम्स और आपको देखने मिलेंगे, जैसे बहुत ज़्यादा आपको ढकार आएगी, ऊपर की तरफ से बार बार ढकार आने की तकलीफ होगी, सूखी खांसी होने की तकलीफ होगी। एक और शब्द बोला हृदग्रह, कि सीने में एकदम ऐसे अकड़न जैसे एकदम जकड़ाहट हुई है वैसे लगेगा, सूखा खांसी आना, खाना खाने का मन न करना, ऐसी बहुत सारी तकलीफें आपको देखने मिलेगी एक पाइल्स के कारण। आप सोचोगे कि पाइल्स तो वो एनल रूट या मतलब लैट्रिन वाली जगह पे एक ग्रोथ हुई है, उसका इतना सारा सिम्टम्स हो सकता है? तो जी हाँ, इतने सारे सिम्टम्स आपको देखने मिलेंगे, क्योंकि वात बढ़ के क्या करता है कि उस एक जगह पे ही नहीं पूरे शरीर में आपको तकलीफ देने का काम करता है। ऐसे में आप कैसे जान सकते हैं कि आपको वातज अर्श है कि नहीं? तो आयुर्वेद में तो हम जो भी पेशेंट आता है उसको चेक करते हैं, प्रोक्टोस्कोपी करते हैं और चेक करके सिम्टम्स के हिसाब से जानते हैं। उसके कुछ लक्षण ये बोले हैं, जैसे कि बहुत ही छोटे-छोटे पाइल्स होंगे। जब वात के कारण आपको मस्सा निकलेगा या अर्श निकलेगा तो बहुत ही छोटे-छोटे होंगे, बहुत ही पेनफुल होंगे और एकदम फटे-फटे से होंगे। टच करने पर वहाँ पे आपको खुरदुरापन, एकदम कोई कड़क सी कोई चीज़ है वैसे टाइप की फीलिंग आएगी। वात के कारण अगर आपको पाइल्स हो गया तो जब आपको मल होगा तो गांठ वाला, बकरी का जैसे मल होता है वैसे कड़क सा मल होगा, या कभी-कभी चिकना मल, कभी-कभी कड़क मल, और मल होने के साथ बहुत ज़्यादा गैसेस निकलने की भी आपको तकलीफ देखने मिलेगी। कुछ लोग बोलते हैं ना कि जब हम लैट्रिन में जाते हैं तो इतनी ज़्यादा ज़ोर से गैस निकलती है कि हमें भी शर्म आती है कि बाप रे इतना साउंड क्यों हो रहा है। तो ऐसा होता है जब आपके शरीर में वायु बढ़ जाएगी और उसने आपके गुदा द्वार या फिर मल द्वार के एरिया को बिगाड़ दिया है तब। एक दो सिम्टम्स और आयुर्वेद में खास करके बताए गए हैं कि पतला मल होगा, कई बार कई बार कड़क मल होगा, और मल में बहुत ज़्यादा झाग देखने मिलेगा, फोम जो बोलते हैं ना, फेन जिसे बोलते हैं, उस तरह का देखने आपको मिलेगा। और अगर ये पाइल्स लंबे समय तक आपके शरीर में बना रहा तो आपके जो शरीर का रंग है वो काला होना चालू हो जाएगा। काला मतलब कि जो भी सपोज आपका पहला नेचुरल कलर था, अब आप देखोगे डार्क होने लगेंगे, आपके नाखून ज़्यादा काले होने लग जाएंगे, होंठ ज़्यादा आपके काले होने लगेंगे, आंखों के नीचे काला सर्कल, फेस का जो कॉम्प्लेक्शन है वो डल होने लगेगा, या पूरा शरीर ही ब्लैक होने लग जाएगा।
ऐसे बहुत सारे लक्षण वात के कारण बोले हैं। तो अब सवाल उठता है कि इतना सारा जो तकलीफ होता है वातज अर्श के कारण, वो एग्जैक्टली होता क्या है, क्या कारण है जिसके कारण आपके शरीर में इतना पाइल्स हो रहा है। तो आयुर्वेद में कुछ गलतियां बोली हैं, मतलब ऐसी चीज़ें बताई है कि लोग वो गलतियां करते हैं, उसके कारण उनको पाइल्स होता है। तो सबसे पहली चीज़ तो उन्होंने बोली है कि ऐसे लोग जो कि बहुत ज़्यादा कटु तिक्त कषाय ऐसे रस खाते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, कटु मतलब ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा कड़वा खाना पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा कसैला खाते हैं। आप बोलोगे कि कौन सा आदमी जो कड़वा खाना पसंद करता होगा? बहुत सारे लोग हैं, जैसे कि आपने देखा होगा कुछ लोग को ना कंटिन्यू नीम की पत्ती खाने की आदत होती है, कुछ नहीं है फिर भी खाते हैं, या जॉगिंग वॉगिंग करने जाते हैं और वहाँ पे नीम का जूस, करेले का जूस, हेल्दी रहने के नाम पे एक एक दो दो ग्लास। तो जिन लोगों को इस तरह चीज़ें करने की आदत है या जिनको बहुत ही ज़्यादा तीखा स्पाइसी ऐसा पसंद है कि जब तक मुंह से लेके पिछवाड़े तक जलन ना हो मज़ा नहीं आता, इस तरह की चीज़ें आप ज़्यादा खाएंगे तो पाइल्स बढ़ के आपको ये तकलीफ होगी। फिर दूसरी गलती उन्होंने बताई है आयुर्वेद की संहिताओं में कि जो लोग करते हैं वो है रुक्ष और शीत आहार खाना। अब ये क्या हुआ, रुक्ष मतलब बहुत ही ज़्यादा ड्राई, बहुत ही ज़्यादा सूखी चीज़ें खाना। तो आप में से ऐसे आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा कि बस तेल टोटल बंद, घी टोटल बंद, केवल कच्चा खाओ, केवल सूखा खाओ, ठीक है, केवल सैलेड्स खाओ। ये तो अचानक से जो लोग ऐसा करना चालू कर देते हैं उनके साथ होता है। शीत आहार, शीत आहार मतलब फ्रिज से कुछ निकाला, डायरेक्ट ठंडा पानी की बोतल ली, ठंडी आइसक्रीम खाने की जिनको आदत है, उन सारे लोगों को ये होता है। और ऐसे लोग जो कि ठंडी जगहों पे रहते हैं, मतलब ठंडा आइटम तो खाते ही हैं कि रात का खाना था रख दिया फ्रिज में, सुबह निकाला वो खाया, इस तरह की ठंडी चीज़ें, या बर्फ़ का गोला वोला जिनको खाने की आदत है। कुछ लोग जो ठंडी जगहों पे रहते हैं, जैसे अभी हमारे कुछ पेशेंट्स हैं जो कि आर्मी में हैं, तो वो मतलब सियाचिन इस जगह पे उनका जब पोस्टिंग होता है तो वो बहुत ही ठंडा एरिया है, ठीक है। या आप में से जो लोग हिमाचल, कश्मीर, उत्तराखंड इस जगह पे रहते हो जहाँ पे ठंडी ज़्यादा पड़ती है या बर्फ़ भी कई बार गिरती है, तो उस ठंडी के मौसम में या ठंडी का बहुत ज़्यादा एक्सपोजर हुआ तब भी वात के कारण पाइल्स होता है। एक और कारण आयुर्वेद में बोला गया है कि ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा मैथुन करते हैं, बहुत ज़्यादा सेक्सुअल एक्टिविटी करते हैं, उन्हें भी वात के कारण पाइल्स होता है। अब आपके मन में आएगा कि कौन होगा जो बहुत ज़्यादा सेक्सुअल एक्टिविटी करता होगा, तो कई लोग हैं, जैसे हमारे कुछ पेशेंट्स हैं वो बोलते हैं कि दिन में तीन से चार, चार या पाँच पाँच बार उनको मास्टरबेट या हस्त मैथुन करने की आदत है, या जैसे होता है ठंडी का मौसम है, शादी हुई है और शादी के बाद बहुत ज़्यादा संबंध बनाना, ठीक, तो ठंडा मौसम प्लस संबंध बनाना, ये दोनों कारण वात बढ़ जाएगा। तो किसी भी कारण से जो बहुत ही कम समय में बहुत ही ज़्यादा सेक्सुअल एक्टिविटीज़ करते हैं, ऐसे सारे लोगों को वायु बढ़ती है नाभि के नीचे, खास करके व्यान और अपान वायु, और उनको पाइल्स जैसी तकलीफ देखने मिलती है। ट्रीटमेंट बताने से पहले मैं दो चीज़ें और आपको ध्यान देना चाहूँगा, जैसे कि कुछ लोग जिनको अचानक वेट लॉस करना होता है, अभी जैसे मेरी एक जूनियर है तो उसे उसकी मतलब फरवरी के मंथ में शादी है, तो उसने क्या बोला कि मुझे ना शादी के पहले फ़ोटोशूट कराना है। तो अचानक से सब खाना पीना बंद, एकदम उपवास चालू। क्यों? क्योंकि स्लिम दिखना है। तो अचानक से बहुत ज़्यादा फास्टिंग करना, पहले दिन में चार चार छः छः बार खाते थे और नेक्स्ट डे से अब दिन में एक बार भी नहीं खा रहे, तो बहुत ही उपवास करने लग जाना ऐसे लोगों के साथ। और कुछ लोग जो बहुत ज़्यादा ड्रिंक करते हैं, जिनको अल्कोहल लेने की बहुत ज़्यादा आदत है, तीक्ष्ण मद्य ऐसा आयुर्वेद में शब्द बोला है, ऐसे सारे के सारे लोगों के शरीर में वायु बढ़ेगी और उसके कारण आपको पाइल्स की तकलीफ होगी। तो अब इसके लिए कर क्या सकते हैं? सबसे पहले हम क्या करते हैं आयुर्वेद में, तो आयुर्वेद में हम सबसे पहले तो प्रोक्टोस्कोपी करते हैं, मतलब उस जगह को चेक करते हैं और चेक करने के बाद डिसाइड करते हैं कि वहाँ पे क्या-क्या ट्रीटमेंट होगा। कई बार हम ओरल औषधियाँ देते हैं, कई बार कुछ लेप लगाने बोलते हैं और कई बार क्षार सूत्र जैसी जो चीज़ें होती है, मतलब एक धागा होता है जिस पे क्षार लगाया रहता है, वो बांध के उस पेशेंट को बांध देते हैं और इस तरह वो पाइल्स हमेशा के लिए निकल जाता है। इस तरह का ट्रीटमेंट हम क्लिनिक में करते हैं। अब आप घर पे कौन-कौन सी चीज़ों का ध्यान रख सकते हैं या टेम्पररी एटलीस्ट कुछ तो रिलीफ मिले जब तक आप डॉक्टर के पास नहीं जा रहे हो तब तक क्या कर सकते हैं वो बोलता हूँ। इसमें सबसे पहला रूल है कि ऐसी चीज़ें करना जिससे आपकी अग्नि अच्छी रहे और आपको डेली मोशन होता रहे, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगी। तो ऐसे में एक औषधि है जो कि दोनों काम करके देती है, जो आपको डेली अपने लाइफ में लाना ही चाहिए अगर वात के कारण आपको तकलीफ है तो, उसका नाम है तक्र। तक्र जिसे कि बटर मिल्क भी बोलते हैं, आम बोलचाल की भाषा में कई लोग उसको छाछ भी बोलते हैं। तो ये जो तक्र होता है, तक्र क्या है, उष्ण बोला है आयुर्वेद में, ये थोड़ा सा खट्टे रस का होता है और ये वायु अनुलोमन करता है, मतलब आपके शरीर में जो वायु फंसी थी जिसके कारण आपको फ्लैंक में पेन हो रहा था, सिर दर्द हो रहा था, जांघों में दर्द हो रहा था, पेट साफ नहीं हो रहा था, तो ऐसी सारी तकलीफों को ये ठीक करता है। क्या कर सकते हैं, एक पिपली नाम का पाउडर मिलता है, पिपली, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियोस डाल के रखा है YouTube पे। तो पिपली का पाउडर आपको कोई भी किराने की दुकान पे, कोई भी आयुर्वेदिक शॉप पे आराम से मिल जाएगी। एक से दो पिंच पिपली पाउडर ले लो, एक ग्लास जो छाछ होती है वो खाना खाते उस छाछ में मिलाकर खाना खाते समय बीच में दो से चार घूंट, छः घूंट या आधा ग्लास तक थोड़ा थोड़ा सिप सिप करके आप पीजिए, आपका जो पेन है वो पेन कम हो जाएगा। दूसरा एक तरीका है जो कि उस पेन को कम करने में मदद करेगा और पाइल्स को क्लियर करने में भी आपको बेनिफिशियल होगा, वो है हरीतकी, जिसे कि हरड़ बोलते हैं। तो हरड़ बाय नेचर गर्म है पर वो बहुत ही ड्राई होती है और वात वालों का इश्यूज क्या है, ड्राइनेस। तो आप क्या कर सकते हो कि हरड़ का जो पाउडर होता है वो वन फोर्थ चम्मच हरड़, हरीतकी, हरड़े, हिरड़ा, ऐसे अलग-अलग शब्द बोलते हैं। तो हरड़ पाउडर आपको आराम से ऑनलाइन या कोई भी आयुर्वेदिक शॉप पे मिल जाएगा, वो लीजिए वन फोर्थ। उसके अंदर जो एरंड का तेल होता है जिसे कैस्टर ऑयल बोलते हैं, तो आधा चम्मच कैस्टर ऑयल में उसको सेक लो या दोनों को मिक्स करके गर्म पानी के साथ आप खाली पेट ले लीजिए, तो उससे आपको मोशन भी क्लियर होगा, जो गैसेस फंसी है वो कम होगी और पेन भी कम होने में मदद मिलेगा।
अगर आपको लैट्रिन के जगह पे पाइल्स के कारण बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, इतना ज़्यादा पेन कि आपको बर्दाश्त के बाहर है कि कपड़ा वपड़ा भी टच हो जाए तो आपके प्राण निकल जाते हैं, ऐसी कंडीशन है, तो ऐसे में पाठा नाम का एक पाउडर मिलता है, ईजिली आयुर्वेदिक शॉप में आपको मिल जाएगा। तो वो पाठा पाउडर दो चुटकी थोड़ा सा गुड़ मिलाकर थोड़ी थोड़ी देर में अगर आप उसको चूस चूस के खाएंगे या पानी में उसको उबाल लो, वन फोर चम्मच पाठा पाउडर एक गिलास पानी में उबाल कर हाफ कर लेना चाहिए और उसे सिप सिप करके पीना चाहिए। तो जो गुदा मार के यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, वो पेन के सेंसेशन को या इंटेंसिटी को वो कम कर देगा। डाइट में आप ऐसे आइटम रखिए जो कि थोड़े से चिकने और गर्म है, जो कि पाइल्स के पेन को कम करते हैं। तो इसमें सबसे बेस्ट भाजी जो है वो है सूरण की सब्जी। सूरण पे मैंने ऑलरेडी वीडियो डालकर रखा है। तो सूरण की सब्जी, इसको आप अपनी आम बोलचाल की भाषा में क्या बोलते हैं पता नहीं, आप फोटो में देख लीजिए। तो सूरण की जो भाजी है उसकी सब्जी बनाकर हफ्ते में दो से तीन बार खाना पाइल्स में बहुत अच्छा फ़ायदेमंद है। उल्टा ये सबसे कमाल की अगर कोई एक सब्जी पाइल्स के लिए होगी तो वो ये है। फिर बैगन जो है, बैगन भी बहुत अच्छा काम करता है, गर्म होता है, वात कफ पे काम करता है, पाइल्स पे बहुत अच्छा काम करता है, तो उस पर आप यूज़ कर सकते हैं। हरे पत्ते की सब्जियां आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी, बट जैसे कि मेथी है, पालक है, बथुआ है, पोई करके एक जो मिलता है उस पर, उन सब पे वीडियोस डाल के रखें। तो इन सब की सब्जी बनाना है, बट बनाने का तरीका जो आयुर्वेद में बोला है कि पहले पानी उबालो, इन सब्जियों को एक मिनट के लिए उस गर्म पानी में डाल दो, फिर छान लो, फिर अपना तेल मसाला घी डाल के जो आप बनाकर खाते हो फ़ायदेमंद रहेगा। रोटी में गेहूं की रोटी और बाजरे की रोटी, इस तरह की चीज़ें आप इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। बनी बनाई अगर आप मेडिसिन लेना चाहते हैं तो बहुशाल गुड़ नाम का एक दवा मिलता है, वो वन फोर्थ चम्मच खाना खाने के पहले बहुशाल गुड़ वन फोर्थ चम्मच सुबह शाम खाना खाने के पहले ले सकते हो। एक शम शर्करा चूर्ण मिलता है, वो भी खाना खाने के पहले हाफ चम्मच सुबह शाम लिया जा सकता है। और कुछ गलतियां अवॉइड करनी है, जैसे कि बहुत लंबे समय तक बैठे रहना, बाकी वीडियो के स्टार्टिंग में जो जो बोली थी कि जिस कारण से वायु बढ़ती है वो चीज़ें अवॉइड करो। कई लोगों को पाइल्स होने का मेन कारण है एक ही जगह पे लंबे समय तक बैठे रहना, ये अवॉइड करना चाहिए। और टब बात करना, मतलब जो आपको गुदा मार्ग है वहाँ पे आप तिल या अलसी का तेल लगा लीजिए, और जो टब बात होता है उसमें थोड़ा सा गर्म पानी ले लो, टब बात में बैठना, ये सारी चीज़ें जो आपको टेम्पररी रिलीफ है उसको, ये सारी चीज़ें आपको जो तकलीफ हो रही है उसको टेम्पररी कम करने में डेफिनेटली फ़ायदेमंद होगी। तो ये तो था वात के कारण होने वाले पाइल्स के ऊपर आयुर्वेद में जो जो कारण बताए हैं उसके बारे में। आगे आने वाली वीडियो में हम पित्त, कफ और तीन दोषों के कारण जो पाइल्स या अर्श होता है उसके बारे में बात करेंगे। ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके आप बता सकते हैं, और ऐसे कौन से टॉपिक पे क्या डिटेल्स आप देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके आप सजेशन दे सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।